दोस्तों, आज हम लोग हिंदी साहित्य के एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न पर चर्चा करेंगे। जी हाँ, आज हम लोग आत्मकथा का उद्भव और विकास पर चर्चा करेंगे। उससे पूर्व आप सभी से एक गुजारिश है कि मैं ये जो आप लोगों को लिखित रूप प्रदान कराता हूँ, इसको एक बार आप लोग स्वयं के द्वारा खुद से पुनः जांच अवश्य कर लें, क्योंकि हो सकता है कहीं-कहीं नाम, तिथि, स्थान, काल, रचना आदि आदि कई बातों को लेकर कुछ-कुछ गलतियां, मिस्टेक्स देखी जा सकती है। इसीलिए आप सभी से गुजारिश है कि मैं ये जो नोट्स आप लोगों को प्रोवाइड कराता हूँ, इसको एक बार आप लोग खुद से पुनः जांच कर ले, इसकी पुष्टि अवश्य कर ले। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मेरे एक दो वीडियो में कुछ छोटी-छोटी मिस्टेक्स देखी गई है, जैसे कि मुक्तिबोध के जन्म वर्ष को लेकर मैंने एक वीडियो में गलत बताया, जबकि मुक्तिबोध का जन्म 13 नवंबर 1917 को हुआ था। मैंने 1917 के बजाय 1927 बता दिया। मेरे एक सब्सक्राइबर द्वारा ये गलती पकड़ी गई और उन्होंने मुझे कहा, मुझे बड़ा अच्छा लगा। इसी तरह से आप लोगों को भी देखना है, अगर कहीं सुधार की आवश्यकता हो तो उसमें सुधार करिए और मुझे इसकी जानकारी अवश्य दे। और उसी तरह से आदिकाल की प्रमुख प्रवृत्तियों वाले वीडियो में मैंने ग्रियर्सन द्वारा दिए गए नामकरण को गलत बताया था। ग्रियर्सन ने आदिकाल को चारण काल कहा था, परंतु मैंने वहाँ पर आरंभिक काल बता दिया, जबकि आरंभिक काल मिश्र बंधुओं ने दिया था। तो इस तरह से आप लोग एक बार पुनः जांच और पुष्टि अवश्य कर लें, क्योंकि ऐसा है कि हम लोग बहुत सारे विषय पर आए दिन वीडियो बनाते रहते हैं, तो कहीं-कहीं हमें भी कंफ्यूजन हो जाता है और बाय मिस्टेक ये मिस्टेक्स हो जाती है। तो ये मेरी आप सभी से गुजारिश है, इसको अवश्य ध्यान रखिएगा। तो आज हम लोग आत्मकथा का उद्भव और विकास पर चर्चा करेंगे। मैं आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही संक्षिप्त में आत्मकथा का उद्भव और विकास को आज पढ़ाने जा रहा हूं। तो चलिए आज के विषय को शुरू करते हैं। विषय को शुरू करने से पहले नमस्कार दोस्तों, this is Sagar Biswakarma और आप सभी का मेरे way to learning SB channel में बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले हम प्रस्तावना लिखेंगे। प्रस्तावना में आप लिखिए कि आत्मकथा को अंग्रेजी में ऑटोबायोग्राफी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ऑटोबायोग्राफी, ठीक है, जिसको हम आपबीती या फिर अपने जीवन की कथा भी कह सकते हैं। कहने का तात्पर्य कि आत्मकथा का पर्यायवाची शब्द क्या है? आपबीती या फिर अपने ही जीवन की कथा। किसी लेखक या फिर रचनाकार के द्वारा अपने जीवन के अनुभवों का वर्णन करने वाली रचना को ही आत्मकथा कहा जाता है। और यहाँ ध्यान रखने वाली बात यह है कि आत्मकथा जो है वे हमेशा व्यक्तिपरक होती है। व्यक्तिपरक से तात्पर्य है सब्जेक्टिव होती है।
आधुनिक हिंदी साहित्य में आत्मकथा एक बहुत ही महत्वपूर्ण गद्य विधा है। दोस्तों, आप सभी को बता दूं कि आप लोगों ने सुना होगा जीवनी और आत्मकथा। जीवनी अलग चीज़ है और आत्मकथा अलग चीज़ है। जीवनी को हम बायोग्राफी कहते हैं। जीवनी में होता क्या है कि कोई लेखक किसी महापुरुष या किसी महान व्यक्ति के विषय में लिखता है, जबकि आत्मकथा में लेखक जो है, रचनाकार जो है, स्वयं के जीवन की कथा को लिखता है। ठीक है, तो ये अंतर रहता है जीवनी और आत्मकथा में। आत्मकथा जो है वो दो शब्दों के मेल से बनता है, आत्म तथा कथा। आत्म का अर्थ होता है अपनी और कथा का अर्थ होता है कहानी। इस प्रकार से आत्मकथा का अर्थ हुआ अपनी कथा। लेखक जब अपनी कथा को लिखते हैं या फिर अपने जीवन की किसी घटना को लिखते हैं, उसी को आत्मकथा कहा जाता है। आत्मकथा का परिभाषा देते हुए हरिवंश राय बच्चन जी कहते हैं कि आत्मकथा लेखन की वो विधा है जिसमें लेखक ईमानदारी के साथ आत्मनिरीक्षण करता हुआ अपने देश काल परिवेश से सामंजस्य अथवा संघर्ष के द्वारा अपने को विकसित एवं प्रतिस्थापित करता है। वहीं एनसाइक्लोपीडिया ब्रिटेनिका के अनुसार आत्मकथा व्यक्ति के जिए हुए जीवन का ब्यौरा है जो स्वयं उसके द्वारा लिखा जाता है। दोस्तों, आत्मकथा लिखना बहुत ही आसान नहीं होता। आत्मकथा लिखते हुए लेखक को ये ध्यान में रखना होता है कि वे खुद के गुण एवं दोष दोनों ही बातों का ध्यान रखें, क्योंकि अगर कोई लेखक आत्मकथा लिख रहा है तो वहाँ पर वो केवल अपने गुणों को लिखेगा तो ये भी अन्याय होगा। वहीं और अगर वो अपने अवगुणों को, दोषों को लिखेगा तो वह आत्मकथा रोचक नहीं कहलाएगी। इसीलिए आत्मकथा लिखना बहुत ही कठिन होता है, परंतु ये हिंदी साहित्य की एक बहुत ही महत्वपूर्ण विधा है। दोस्तों, ये जो आत्मकथा होती है इसको हम ऐसा कह सकते हैं कि आत्मकथा में नायक स्वयं लेखक होता है और आत्मकथा की कथानक लेखक के इर्द गिर्द ही घूमती है। हिंदी साहित्य में आत्मकथा का विकास आधुनिक काल के सत्रहवीं शताब्दी से होता है। अब आगे आत्मकथा का उद्भव और विकास विस्तार पूर्वक निम्नलिखित है। अब तक जो हमने देखा और जो लिखा इसको आप एज ए इंट्रोडक्शन लिख दीजिएगा। बहुत लंबा इंट्रोडक्शन लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है। मैं ये जो आपको नोट्स दे रहा हूँ ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से है। अगर आप इस प्रकार से आपके परीक्षा में आत्मकथा के उद्भव और विकास को लिखेंगे तो ये फुल मार्क स्कोरिंग रहेगा। और वही रही बात किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम या फिर एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी के लिए, उसके लिए भी ये हेल्पफुल रहेगा। लेकिन बहुत आत्मकथाएं बहुत सारे हैं, ये पर्याप्त नहीं है। अगर आप फॉर एग्जांपल नेट की परीक्षा के लिए तैयारी कर रहे हैं तो या फिर स्टेट लेवल की परीक्षा के लिए तैयारी कर रहे हैं तो ये पर्याप्त नहीं रहेगा। हेल्पफुल अवश्य रहेगा लेकिन पर्याप्त नहीं रहेगा, क्योंकि यहाँ पर मैंने केवल मुख्य मुख्य आत्मकथाओं की ही चर्चा की है। आत्मकथा के उद्भव और विकास को हम लोग लगभग तीन बिंदुओं में देखेंगे। सबसे पहला बिंदु रहेगा आरंभिक युग की आत्मकथा, जिसको आप ऐसा भी कह सकते हैं भरतेंदु पूर्व युग की आत्मकथा। दूसरा बिंदु रहेगा स्वतंत्रता पूर्व युग की आत्मकथा और तीसरा बिंदु रहेगा स्वतंत्रता के पश्चात की आत्मकथाएं। ठीक है, तो अंतिम में फिर निष्कर्ष भी रहेगा। तो इन तीन बिंदुओं में हम लोग आत्मकथा की उद्भव और विकास को देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले देखिए आरंभिक युग की आत्मकथा। इसको आप ऐसा भी लिख सकते हैं कि भरतेंदु पूर्व युग की आत्मकथाएं। हिंदी साहित्य जगत में आत्मकथा का प्रारंभ जो है लगभग सत्रहवीं शताब्दी में ही हो गया। जब हम आत्मकथा की चर्चा करते हैं तब बाबरनामा, जिक्र मीर का भी जिक्र होता है, परंतु ये हिंदी भाषा की आत्मकथा नहीं थी और साथ ही साथ ये पद्य विधा में थी, इसलिए इसको हम हिंदी की आत्मकथा नहीं मान सकते। हिंदी की आत्मकथा की बात करें तो सन 1641 को बनारसी दास द्वारा रचित अर्धकथानक को हिंदी का प्रथम आत्मकथा माना जाता है। यह आत्मकथा तो थी परंतु पद्य विधा में थी, जिसमें लेखक ने अपने गुणों और अवगुणों का यथार्थ चित्रण किया है। तो अगर आपसे हिंदी की प्रथम आत्मकथा पूछे तो आप कहिएगा कि बनारसी दास द्वारा रचित अर्धकथानक, जिसका प्रकाशन जो है 1641 को हुआ था, इसको ही हिंदी की प्रथम आत्मकथा मानी जाती है। यह आत्मकथा जो है ब्रज भाषा में लिखी गई थी, परंतु ये पद्य विधा में थी, गद्य विधा में नहीं थी। उसके बाद आत्मकथा की लहर मंद पड़ गई और आगे चलकर आधुनिक युग में इसका प्रवाह फिर से हुआ। अब हम लोग दूसरा बिंदु देखेंगे, स्वतंत्रता पूर्व युग की आत्मकथा। कहने का तात्पर्य कि आज़ादी से पूर्व कौन-कौन सी आत्मकथाएं लिखी गई, उसको अब हम लोग देखेंगे। आत्मकथा का प्रारंभ गद्य विधा के रूप में आधुनिक काल से ही होती है। अब तक हमने जो देखा अर्धकथानक, वो आत्मकथा तो थी, हिं, हिंदी की प्रथम आत्मकथा तो थी, परंतु वो पद्य विधा में थी। और गद्य विधा में आत्मकथा का प्रारंभ जो है वो आधुनिक काल से होता है। सन 1879 ईस्वी में दयानंद सरस्वती का स्वरचित आत्मचरित नामक आत्मकथा प्रकाशित हुआ, जिसको अधिकतर विद्वान गद्य में लिखी गई प्रथम मौलिक आत्मकथा मानते हैं। ठीक है, तो गद्य विधा में लिखी गई आत्मकथा अधिकतर विद्वान इसको मानते हैं।
उसके बाद तो मानो आत्मकथा की एक धारा ही बहती चली गई। एक से बढ़कर एक साहित्यकारों ने आत्मकथा लिखना प्रारंभ किया। फॉर एग्जाम्पल, भारतेंदु युग में स्वयं भारतेंदु जी ने भी कुछ आपबीती कुछ जगबीती नामक आत्मकथा लिखा। वहीं सत्यानंद अग्निहोत्री का मुझसे देव जीवन का विकास, जिसका प्रकाशन 1909 में हुआ था और उसका दूसरा खंड जो है वो 1918 को प्रकाशित हुई थी। वहीं स्वामी दयानंद का जीवन चरित्र, जिसका प्रकाशन 1917 को हुआ था। तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, अब एक से बढ़कर एक आत्मकथाएं सामने आती जा रही है, आत्मकथा का प्रकाशन होता जा रहा है। लेकिन यहाँ पर केवल मैं मुख्य मुख्य आत्मकथाओं की ही चर्चा कर रहा हूँ। आपको मैं फिर से एक बार बता दूँ कि मैं संपूर्ण आत्मकथाओं की चर्चा नहीं कर रहा हूँ, मैं केवल मुख्य आत्मकथाओं की बात कर रहा हूँ। फिर भाई परमानंद की मेरी राम कहानी, जिसका प्रकाशन 1921 को हुआ था। फिर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की आत्मकथा भी आई थी, जिसका नाम था सत्य के प्रयोग, और जिसका प्रकाशन हुआ था सन 1923 को। वही स्वामी श्रद्धानंद की कल्याण मार्ग का पथिक, कल्याण मार्ग का पथिक सामने आया, जिसका प्रकाशन 1924 को हुआ था। वही रामविलास शुक्ल की मैं क्रांतिकारी कैसे बना नामक आत्मकथा सामने आई, जिसका प्रकाशन जो है 1933 को हुआ था। वही श्याम सुंदर दास की मेरी आत्मकहानी नामक आत्मकथा प्रकाशित हुई, जिसका प्रकाशन 1941 को हुआ था। फिर गुलाब राय की मेरी असफलताएं नामक आत्मकथा प्रकाशित हुई। वहीं सन 1946 से लेकर 1967 के अंतराल राहुल सांकृत्यायन की मेरी जीवन यात्रा लगभग पांच खंडों में प्रकाशित हुई। इसका पहला खंड जो है वो 1946 में प्रकाशित हुई थी। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप स्वतंत्रता पूर्व युग की आत्मकथाओं में इतना लिख देंगे तो पर्याप्त रहेगा। अब हम लोग तीसरे बिंदु पर चलते हैं, स्वतंत्रोत्तर युग की आत्मकथाएं, अर्थात स्वतंत्रता के बाद की आत्मकथाएं। स्वतंत्रता के पश्चात भी आत्मकथा की धारा तीव्र गति के साथ बढ़ती रही। इस युग की कुछ प्रमुख आत्मकथाएं इस प्रकार है। सन 1948 में वियोगी हरि का मेरा जीवन प्रवाह नामक आत्मकथा प्रकाशित हुई। वहीं यशपाल की सिंहावलोकन नामक आत्मकथा प्रकाशित हुई, जिसका प्रकाशन 1951, 1952 और 1955 अर्थात तीन खंडों में इसका प्रकाशन हुआ था। वहीं अजित प्रसाद जैन का अज्ञात जीवन नामक आत्मकथा प्रकाशित हुई, जिसका प्रकाशन 1951 को हुआ था। वहीं पांडे बेचैन शर्मा उग्र की अपनी खबर नामक आत्मकथा प्रकाशित हुई, जिसका प्रकाशन 1960 को हुआ था। फिर हरिवंश राय बच्चन की क्या भूलूं क्या याद करूं और नीर का निर्माण फिर नामक आत्मकथा सामने आई। फिर बिंद्रावन लाल वर्मा की अपनी कहानी नामक आत्मकथा, जिसका प्रकाशन 1970 70 को हुआ था। फिर सुमित्रा नंदन पंत का 60 वर्ष एक रेखांकन नामक आत्मकथा, जिसका प्रकाशन 1963 को हुआ था। वही देवराज उपाध्याय का यौवन के द्वार पर, यौवन के द्वार पर नामक आत्मकथा प्रकाशित हुई, जिसका प्रकाशन 1970 को हुआ था। वही रामविलास शर्मा का घर की बात नामक आत्मकथा प्रकाशित हुई, जिसका प्रकाशन 1983 को हुआ था। वहीं शिव पूजन सहाय का मेरा जीवन नामक आत्मकथा प्रकाशित हुई थी, जिसका प्रकाशन 1985 को हुआ था। और यही सब स्वतंत्रता पश्चात के कुछ प्रमुख आत्मकथाएं हैं। ठीक है, तो स्वतंत्रता पश्चात के आत्मकथाओं में आप इतना लिख देंगे तो पर्याप्त होगा। अब अंतिम में निष्कर्ष लिखिए, निष्कर्ष आवश्यक है, इसलिए निष्कर्ष लिखिए कि इस प्रकार से आधुनिक काल से लेकर अब तक आत्मकथाएं जो है वो धड़ाधड़ लिखी जा रही हैं। समकालीन और साठोत्तरी युग के आत्मकथा ने विभिन्न क्षेत्रों में अपना योगदान दिया। साठोत्तरी मतलब 1960s के बाद की आत्मकथाओं ने, और इन सभी आत्मकथाओं ने विभिन्न क्षेत्रों में अपना योगदान दिया। अर्थात आत्मकथाकार जो है अपनी आत्मकथा लिखते हुए भी, अपनी आत्मकथा तो लिख रहे हैं, परंतु आत्मकथा लिखते हुए भी वे सामाजिक परिस्थितियों का उजागर कर रहे हैं। ठीक है, तत्कालीन समाज में किस प्रकार की सामाजिक परिस्थितियां थी, राजनीतिक परिस्थितियां थी, या फिर आर्थिक कहे, जातिवाद कहे, कुछ भी जो भी समस्याएं थी, उन समस्याओं को भी वे अपने द्वारा आत्मकथा में दिखा रहे थे। वर्तमान समय में कुछ प्रमुख आत्मकथाएं जो इस प्रकार है। अब वर्तमान समय की आत्मकथा की बात कर रहे हैं कि जैसे कि कमलेश्वर का जो मैंने जिया, जिसका प्रकाशन 1992 को हुआ था। अखिलेश का वो जो यथार्थ था, जिसका प्रकाशन नाइन, अ, 2001 को हुआ था। तब तक तो मैंने भी जन्म लिया, ले लिया था, शायद आपने लिया था या नहीं लिया था, मुझे comment करके अवश्य बताएं। 2001 तक आपका जन्म हो चुका था या नहीं हुआ है, मुझे comment करके अवश्य बताइए। मेरा तो हो चुका था।
वहीं फिर भीष्म साहनी की आज की अतीत, जिसका प्रकाशन 2003 को हुआ था। वहीं कृष्ण बिहारी का सागर के इस पार से उस पार तक, अर्थात मेरे इस पार से उस पार तक, मेरा नाम सागर है ना, मजाक कर रहा हूँ। बहरहाल इसका प्रकाशन जो है 2008 को हुआ था और आज भी बहुत सारे आत्मकथाएं लिखी जा रही है और साहित्य जगत की आत्मकथा एक बहुत ही लोकप्रिय विधा है। तो अगर आपके परीक्षा में आपसे आत्मकथा का उद्भव और विकास पूछे तो आप इतना लिख देंगे तो पर्याप्त रहेगा। अगर ये प्रश्न 18 मार्क्स का भी रहेगा तो भी इतना लिख देंगे तो काफ़ी रहेगा, और 15 मार्क्स का पूछे तो क्या बात, ठीक है। तो इतना अवश्य लिखिए। आशा करता हूँ कि आत्मकथा का उद्भव और विकास आपको समझ में आया और ये नोट्स जो है आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहेगा। मैं फिर लास्टली आपसे कह रहा हूँ कि एक बार पुनः जांच अवश्य कर ले, पुष्टि अवश्य कर ले। हो सकता है कहीं कहीं कुछ छूट गया हो या फिर कुछ गलतियां भी हो सकती है या फिर कुछ वर्तनी में भी सुधार की आवश्यकता पड़ सकती है। तो दोस्तों लास्टली आप सभी से गुजारिश है कि अगर आप तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं उम्मीद करता हूं कि आप अवश्य ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, क्योंकि इस चैनल में आपको हिंदी से जुड़ी तमाम विषयों पर वीडियो अवश्य मिलता रहेगा। इसलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अगर नहीं भी आए तो लाइक अवश्य कर दीजिएगा। और कुछ पूछना हो या फिर अपना सुझाव देना हो तो comment करें। उसी तरह अपने दोस्तों को शेयर करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आप बेल आइकन नहीं दबाएंगे तो अगली बार आपको नोटिफिकेशन कैसे मिलेगा। तो मिलते हैं दोस्तों बहुत जल्दी किसी अन्य विषय के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।